आज का हमारा टॉपिक है keyword density. फ्रेंड्स, अगर आपको कीवर्ड्स के बारे में जानना है, शॉर्ट टेल कीवर्ड क्या होते हैं, लॉन्ग टेल कीवर्ड क्या होते हैं, या SEO के वो टॉपिक के बारे में आप जानना चाहते हो तो आपको प्लेलिस्ट का ऑप्शन हमारी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को पूरा देखें, कहीं पे भी स्किप मत कीजिए। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। दोस्तों, सबसे पहले keyword density हमें पता होना चाहिए होता क्या है। हमारा अगर मान लो हम कंटेंट लिखते हैं, फॉर एग्जांपल मैंने हंड्रेड वर्ड का कंटेंट लिखा, अगर मैं अपने वर्ड को या कीवर्ड्स को अगर मैं दस बार या बीस बार मैं अगर उसको यूज़ कराऊँ तो मेरी कीवर्ड परसेंटेज क्या होगा keyword density की ट्वेंटी परसेंट। ठीक है, तो इस तरीके से हमें अपने मतलब एक तरीके से हमें keyword density यूज़ करनी है। वैसे गूगल के अकॉर्डिंग keyword density का कोई फिक्स वो नहीं कि हमें इतने परसेंट यूज़ करना चाहिए, बट एक SEO एक्सपर्ट के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो आपका मैक्सिमम दो या तीन परसेंट आपका keyword density हो तो बेस्ट है। उससे ज़्यादा अगर आप keyword stuffing करोगे तो वो आपका ब्लैक हैट्स में काउंट हो जाएगा। तो आपको keyword density बहुत सोच समझ के करना है। इसको keyword density चेक करने के लिए आप काफ़ी सारे टूल्स भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, और उन टूल्स को बताने के लिए अब हम चलेंगे स्क्रीन के ऊपर। Welcome back guys, हमारा टॉपिक है आज का what is keyword density, यानी हम अपने कीवर्ड्स को अपने कंटेंट के अंदर कितनी बार यूज़ करते हैं। ठीक है, ऑलरेडी मैं आपको वीडियो में बता चुका हूं कि keyword density के अकॉर्डिंग हम दो या तीन परसेंट ही अपने कीवर्ड्स को यूज़ करें अपने कंटेंट के अंदर। अब जैसे अब हम आते हैं स्क्रीन पे, जैसे भी हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, तो इसमें आप देख सकते हैं कि ऐसा नहीं कि आपके जो कंटेंट की ना एक सेंस भी होनी चाहिए, मतलब एक नेचुरलिटी होनी चाहिए। ये नहीं मैं हर जगह यहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग या वेबसाइट है या SEO सर्विसेज में डाल दूँ, मतलब अगर कोई हमारे कंटेंट को रीड करे तो उसको एक प्रॉपर वे यहाँ पे शो होना चाहिए। ठीक है, तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। अगर हम हद से ज़्यादा अगर कीवर्ड अब स्टफ़ करेंगे तो हमारी जो वेबसाइट का जो कंटेंट है वो ब्लैक हैट्स में काउंट करेगा। तो इसलिए हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है, हमारा कंटेंट जो बेस्ट क्वालिटी का होना चाहिए। प्लस हमें बहुत सोच समझ के keyword density यूज़ करनी है ताकि हमारा जो कंटेंट है उसकी नेचुरलिटी स्पॉइल ना हो। और जैसे मैं आपको बता रहा था कि कुछ हमारे पास टूल्स भी होते हैं जिसमें हम चेक कर सकते हैं कि हमारे कीवर्ड्स की डेंसिटी क्या है, वो उसके लिए अब हम चलते हैं। यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, जैसे हम गूगल मैंने ओपन किया यहाँ पे, और मैं डालूँगा यहाँ पे स्मॉल SEO टूल्स, और यहाँ पे आपको keyword density checker देखो शो हो रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपके पास दो वे हैं चेक करने के लिए। पहला ये है, अगर आपने वेबसाइट पे डाल रखा है ऑलरेडी तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। जैसे मैंने होम पेज का यहाँ से लिंक लिया, ये ऐड आ गया, इसको क्लोज कर देते हैं। यहाँ पे मैंने keyword density पे क्लिक किया। फर्स्ट आपको मैंने जैसे बताया आप लिंक डाल सकते हैं डायरेक्ट, और अगर आपने लाइव नहीं किया तो आप उस कंटेंट को यहाँ पे पेस्ट करके भी चेक कर सकते हैं। ठीक है, मैं लिंक के थ्रू देख रहा हूँ क्योंकि हमारा लाइव है। मैंने इस पर क्लिक किया, अब यहाँ पे शो कर रहा है इंक्लूडिंग मेटा टैग्स, टाइटल्स और टैग, तो सारी चीज़ आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। बाकी <clears throat> आप यहाँ पे जैसे एक्सप्लोर keyword density पे क्लिक करेंगे तो ये आपको डेंसिटी यहाँ पे शो कर देगा आपके कंटेंट की। जो भी आपकी डेंसिटी है ये थोड़ा टाइम ले लेता है क्योंकि चेक करेगा आपके पूरे कंटेंट को, आपकी जो वेबसाइट में आपने जो कंटेंट डाला है, चाहे वो पाँच सौ वर्ड का है या हज़ार वर्ड का है, जो भी है। ये देखो चेक कर रहा है आपका यहाँ पे। यहाँ पे देखो अब ये देखिए इसने कीवर्ड्स हमें शो कर दिए, कौन कौन से टॉप कीवर्ड हमारे जो इसमें यूज़ हो रखे हैं। ठीक है, उसके बाद प्लस ये हमारी keyword density हमें शो कर रहा है यहाँ पे। इसमें हमारे पास चार टाइप के शो कर रहा है, वन वर्ड के, two words, three words, four words के। ये देखो मार्केटिंग हमारा कितनी बार यूज़ हो रखा है। ठीक है, यहाँ पे आपको शो हो रहा है टाइटल डिस्क्रिप्शन में उस वर्ड को हमने यूज़ किया है तो शो करा, नहीं यूज़ किया तो नहीं शो कर रहा। ठीक है, जैसे कोर्स को हमने कितनी बार यूज़ किया है, फोर्टी सेवन टाइम्स, और नाइन पॉइंट थ्री थ्री इसकी डेंसिटी है। ठीक है, अगर मैं टू वर्ड्स पे आता हूँ तो टू वर्ड्स का आपको शो कर देगा। ठीक है, अब यहाँ पे हमने Kayra Infotech कितनी बार यूज़ किया है, ट्वेंटी टाइम। ठीक है, तो ये हमें शो कर रहा है यहाँ पे। मोबाइल ऐप कितने टाइम यूज़ किया है, फोर टाइम कीवर्ड्स कौन से हैं। तो मैं भी आपको ये सजेस्ट करूँगा कि फ्रेंड्स अगर आपको keyword density को अच्छे लेवल पे यूज़ करना है तो आप हमेशा लॉन्ग टेल कीवर्ड्स यूज़ करें, इससे आपकी स्टफिंग भी काउंट होगी और एक अच्छे लेवल पे बेस्ट कंटेंट आप वो कर सकते हैं। प्लस आप अपने कीवर्ड्स के अकॉर्डिंग सिनोनिम्स यूज़ कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे डाला बाय ओल्ड बाइक, ठीक है, इन दिल्ली फॉर एग्जांपल। ठीक है, तो आप ओल्ड की जगह यहाँ पे यूज्ड कर सकते हो, बाइक की जगह आप इसकी जगह टू व्हीलर आप डाल सकते हो। तो मतलब इस तरीके से भी आपको थोड़ा बहुत अपने अकॉर्डिंग कीवर्ड्स को मतलब ऑप्टिमाइज़ करना पड़ेगा या अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा आपको सिनोनिम्स यूज़ करने पड़ेंगे। मैं आपको बार बार ये कहता हूँ क्योंकि आज के टाइम में SEO के अकॉर्डिंग आपका यूज़र एक्सपीरियंस बेस्ट होना चाहिए। अगर यूज़र आपकी वेबसाइट पे विजिट कर रहे हैं अच्छी चीज़ें तो ऑटोमेटिकली रैंकिंग में इंप्रूवमेंट आता है। बट अगर आप सोच रहे हो कि भाई आपने ए आई से कंटेंट बना के डाल दिया तो उससे आपको हो सकता है एक बार रैंकिंग तो आ सकती है, लेकिन वो लॉन्ग टर्म पे नहीं एग्जीक्यूट होगी, ठीक है, I hope आपको इस वीडियो से काफ़ी नॉलेज मिली होगी keyword density के बारे में। अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई कमेंट आप कर सकते हैं हमें, और आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ।